मैं Mrs Khare Lalbagh girls inter college के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं क्लास 11 के लिए फिजिक्स सीरीज़ का पार्ट 29 लेके आई हूँ। बच्चों, हम कुछ रिवीजन करा रहे हैं, जैसे कि बीमा निकालना है ना। आपने मूल राशियाँ पढ़ी हैं, हैं लंबाई, द्रव्यमान और समय, हैं तीन मूल राशियाँ आप पढ़ चुके हैं। इनके मात्रक मूल मात्रक कहलाते हैं। देखिए, बीमा निकालने के लिए हम आप मेरा वीडियो इसके पहले सेकंड पार्ट देखिएगा, तो उसमें हमने सात मूल मात्रक बताए हैं और दो पूरक मात्रक बताए हैं, ठीक है। वो आप देखिएगा। मेन मूल मूल राशियां जो है लंबाई, समय और द्रव्यमान है, जिसकी सहायता से हमें बीमा निकालनी है। हम शॉर्ट में थोड़ा थोड़ा रिवाइज कर दे रहे हैं बच्चों। देखिए, जैसे मानिए सभी जिस राशि की बीमा निकालनी है भौतिक राशि, उसको पहले मूल राशि में तोड़ लेते हैं, ठीक है। और फिर उसमें लंबाई की जगह एल, द्रव्यमान की जगह एम, उस समय की जगह टी रख देते हैं। अब जैसे क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, हैं लंबाई भी जो है दूरी है और चौड़ाई भी दूरी है। ये लंबाई है तो L into L, L square, और इसको हम ये बड़े ब्रैकेट में भी लगा देते हैं। ये आपका क्षेत्रफल का विमीय सूत्र हो गया, एल की पावर टू है ना। अब देखिए वेग और चाल, वेग विस्थापन बटे समय, चाल दूरी बटे समय है। विस्थापन और दूरी दोनों को हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं, समय को टी से। अब टी नीचे है, जब ऊपर जाएगा तो माइनस वन पावर हो जाएगी, है ना। तो ये देखिए एल टी की पावर माइनस वन, ये विमीय सूत्र हो गया किसका, चाल और वेग दोनों का हो गया यही सूत्र। त्वरण वेग परिवर्तन बटे समय है ना। वेग परिवर्तन और वेग का विमीय सूत्र, हम वेग का विमीय सूत्र निकाल चुके हैं, वेग परिवर्तन का भी वही होगा। तो वेग परिवर्तन की जगह एल टी माइनस वन रखा, upon T L T minus two हो गया। त्वरण का विमीय सूत्र, ठीक है। अब बल बराबर द्रव्यमान त्वरण, अब आप त्वरण का निकाल चुके हैं, द्रव्यमान की जगह एम रख दीजिए और त्वरण का पूरा यूं लिख दीजिए, ये देखिए निकाला था है ना, M L T minus two. बल आघूर्ण बल इंटू दूरी, तो बल हम निकाल चुके हैं, M L T minus two ये लिख दिया और दूरी की जगह एल लिख दिया, देखो यहाँ पे है। तो ये हो गया M L square T minus two, T minus two है बच्चों ये, है ना। अब कार का भी बल इंटू दूरी है तो कार का भी यही होगा, M M L square T minus two, ठीक है। अब देखिए सेम विमाओं वाली राशि को ही ऐड और सब्ट्रैक्ट करते हैं, जोड़ और घटा सकते हैं। तो जैसे इक्वेशन है v बराबर A T plus B, v जहाँ वेग है, t समय है, तो देखिए इन सब की विमा बराबर होगी, ए टी की विमा बी की विमा के बराबर होगी और बराबर वी की विमा, वी की विमा ए टी की विमा के भी बराबर होगी, वी की विमा बी की विमा के भी बराबर होगी और बी और ए टी की विमा भी बराबर होगी। यानी ये ये वाला ये वाला पूरा इसकी विमा इसके बराबर भी होगी और इसके बराबर भी होगी। अब हमें ए और टी की विमा निकालनी है तो हम क्या लिखेंगे, वी की विमा बराबर बराबर ए इंटू टी की विमा, ठीक है। तो ए इंटू टी की विमा ए की विमा इंटू टी की विमा हो गया, तो ए की विमा बराबर वी की विमा अपॉन टी की विमा। वी की विमा हम जानते हैं वेग है L T minus one upon T, तो ए की विमा हो गई, ये टी ऊपर गया तो माइनस हो गया, तो एल टी माइनस टू हो गया। इस समय बी की विमा बराबर किसके है, वी की विमा के, और वी की विमा क्या है, एल टी माइनस वन, ठीक है। इस तरह से एक, एक और एग्जाम्पल देखिए, x बराबर A T plus B T square. देखिए x क्या स्थिति है, टी सी समय है, है ना। तो देखिए अब x की विमा बराबर ए टी की विमा और x की विमा बराबर बी टी स्क्वायर की विमा भी, तो a की विमा बराबर x की विमा बटे t की विमा, x की विमा l और t की विमा t, L T minus one हो गया। ये किसकी विमा, a की विमा, ठीक है। B की विमा क्या होगी, x की विमा अपॉन टी स्क्वायर की विमा, है ना। B की विमा x की विमा टी स्क्वायर नीचे ले गए तो x की विमा बराबर बी की विमा बराबर x की विमा अपॉन टी स्क्वायर की विमा, तो L upon T square L T minus two, ठीक है बच्चों। अब आगे थोड़ा और इसमें त्रुटि पे आ जाते हैं, है ना। अगर एक्स किसी चीज़ का यथार्थ मान है और एक्स डैश क्या मापक यंत्र द्वारा ली गई माप है, ये एक्चुअल वैल्यू है और यंत्र द्वारा ली गई माप है, तो निरपेक्ष त्रुटि होती है डेल्टा एक्स कहते हैं इसको, एक्स माइनस एक्स डैश, ये साइन जो है बेटा हमने ये एस जैसा बनाया है ये, हम्म ये मतलब जिस जो चीज़ बड़ी होगी उसमें अगर x बड़ा है तो x में से x माइनस एक्स डैश हो जाएगा, x dash बड़ा है तो x डैश माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया। तो डेल्टा एक्स का अधिकतम मान जो है यंत्र की अल्पतमांक के बराबर होता है।
अब आइए भिन्नात्मक त्रुटि अथवा आपेक्षिक त्रुटि। भिन्नात्मक त्रुटि क्या है? देखिए डेल्टा एक्स है निरपेक्ष त्रुटि अपॉन वास्तविक मान, डेल्टा एक्स अपॉन एक्स, अब प्रतिशत त्रुटि में इंटू हंड्रेड हो जाएगा, delta x upon x into hundred. आप एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक दो, एक गोले की त्रिज्या मापने में जीरो पॉइंट टू फाइव प्रतिशत की त्रुटि है, तो आयतन मापने में कितनी प्रतिशत त्रुटि होगी? अब देखिए आयतन और त्रिज्या है ना, इनके में संबंध हमें मालूम होना चाहिए। V बराबर four by three pi r cube. अब देखिए फोर बाई थ्री और पाई तो कांस्टेंट है, तो delta V upon V into hundred. अब ये दोनों नहीं लिखा जाएगा, फोर बाई थ्री और पाई नहीं लिखा जाएगा, ये, ये पावर जो है ये गुणा हो जाएगी delta R upon R into hundred. तो देखिए delta R upon R into hundred यानी त्रिज्या के मापने में त्रुटि दी है पॉइंट टू फाइव प्रतिशत की, तो वो लिख, लिख दिया हमने मान। तो आयतन के मापने में त्रुटि हो गई, तीन से गुणा कर दीजिए पॉइंट टू फाइव को, तो आएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव प्रतिशत जो है आयतन के मापने में त्रुटि आएगी। एक और एग्जाम्पल ले लीजिए। एक आयत की लंबाई तथा चौड़ाई के मापने में क्रमशः तीन प्रतिशत व दो प्रतिशत की त्रुटि है। हम्म, इन प्रेक्षणों से आयत के क्षेत्रफल की गणना में प्रतिशत त्रुटि ज्ञात करिए। तो क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, है ना। तो delta A upon A into hundred, अब देखिए गुणा जो है वो प्लस हो जाएगा यहाँ पे, delta L upon L into hundred, ये गुणा ये प्लस में बदल जाएगा, delta B upon B into hundred, L for length, B for breadth, A for area, क्षेत्रफल। तो delta L upon L into hundred तीन परसेंट दिया है और डेल्टा बी अपॉन बी दो प्रतिशत दिया है, है ना। तो ये आ गया पाँच प्रतिशत। ठीक है बच्चों, अब थोड़ा सा और हम आते हैं। देखिए एक्स विस्थापन है, टी समय है, वी वेग है, ए त्वरण है। तो विस्थापन एक्स तथा वेग में संबंध v बराबर क्या है, आपने delta x upon delta t पढ़ा है, है ना। डेल्टा एक्स की जगह एस पढ़ा होगा, delta S upon delta t. तो ये जो है अब इसको विस्थापन को समय के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर देते हैं, यानी अवकलन करते हैं, तो आपको क्या मिलता है, वेग। ठीक है, तो v बराबर dx upon D T विस्थापन और वेग में संबंध होता है, ये आपका तात्क्षणिक वेग है। ठीक है, विस्थापन या स्थिति समय ग्राफ के ढाल से क्या मिलता है? वेग। अब देखिए x और t, x और t यानी विस्थापन और समय या स्थिति और समय में जो ग्राफ आप खींचते हैं तो इसके तो इसके ढाल से क्या मिलता है? वेग। एक्स टी ग्राफ से यानी एक्स टी यानी स्थिति समय ग्राफ के ढाल से क्या मिलता है? वेग। फिर इस तरह से वेग तथा त्वरण में संबंध, ए बराबर delta V upon delta T पढ़ा था, और ये D V by D T क्या है आपका? तात्क्षणिक है, है ना, D V by D T तात्क्षणिक त्वरण है। तो वेग समय ग्राफ है, वेग और समय ग्राफ, वेग और समय ग्राफ के, के ढाल से क्या मिलता है? त्वरण प्राप्त होता है, ठीक है। और वेग समय ग्राफ तथा समय अक्ष के बीच के भाग का क्षेत्रफल क्या, देखिए वेग समय ग्राफ और समय अक्ष के बीच का क्षेत्रफल है ना, तो ये क्या ये आपका, ये आप ये देखिए वी और डेल्टा टी है ना, तो वी और टी के गुणन से क्या मिलता है? विस्थापन। वेग समय ग्राफ तथा समय अक्ष के बीच जो क्षेत्रफल है उसको क्या मिलेगा? विस्थापन मिलेगा, ठीक है बच्चों, क्षेत्रफल से। अब बल तथा त्वरण में संबंध, एफ बराबर एम इंटू ए पढ़ चुके हो, गति के समीकरण आप पढ़ चुके हो, ये, ये प्रारंभिक वेग है, अंतिम वेग है, टी समय है, एस जो है चली गई दूरी है, v is equal to U plus A T, S is equal to U T plus half A T square है, v square is equal to U square plus two A S, ये सब पढ़े, संवेग बराबर द्रव्यमान इंटू वेग, ये सब आप पढ़ चुके हैं बच्चों, इसको आप पढ़िएगा और मेरे सारे वीडियो आप देखिएगा।